नमस्कार मैं कंचन भारदू आज स्वागत करती हूँ आपका जीवन कोश में दोस्तों आपने ब्लैक कॉफी के बारे में तो सुना ही होगा आजकल तो ब्लैक कॉफी पीने का बहुत ट्रेंड भी चल रहा है लेकिन ये Black Coffee पीना सिर्फ fashion है या फिर इसका कोई सिहत के लिए फाइदा भी है तो चलिए आपको इसे वीडियो में बताते हैं कि Black Coffee शरीर के लिए फाइदेमन कैसे हो सकती है Black Coffee को अगर सही समय और सही मात्रा में लिया जाए तो Black Coffee के सेवन से शाररिक और मानसिक विकारों से रहत पाने में मदद मिल सकती है साथ ही Black Coffee से दिन के शिरुवार आपके लिए काफी सुकून भरी साबित हो सकती है क्योंकि ये Black Coffee आपको थकान महसूस नहीं होने देगी यही वज़ा है कि आज हम आपको अपने इसे वीडियो में ब्लैक कॉफी बनानी का सही तरीका और इसे पीने के फायदे और नुकसान के बारे में जानकारी देंगे तो चलिए आपको बताते हैं ब्लैक कॉफी बनानी का सही तरीका आखिर है क्या सबसे पहले आप एक पतीले में एक कप पानी उबा ले और एक चम्मच उसमें कॉफी डाल दे लगभग 2-3 मिनट तक कॉफी को उबलने दे बस यही करना है और तयार है आपकी हेल्दी ब्लैक कॉफी इसे चान ले और गर्मा गरम सुभा खाली पेट पिये तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि ब्लैक कॉफी आपकी सेहत के लिए कैसे जरूरी है दोस्तों ब्लैक कॉफी का सेवन करके वजन को भी कम किया जा सकता है दरसल इसमें कैफिन नाम का तत्व होता है जो मेटाबॉलिजम यानि खाने से एनरजी बनने की क्रिया में सुधार कर सकता है एक स्टडी के अनुसार कैफिन का सेवन उर्जा को संतुलित कर सकता है और थर्मोजेनेसिस इफेक्ट पैदा कर्मोटापि को नियंतरत करने में मददगार भी साबित हो सकता है कुछ रिसर्च का ये भी कहना है कि कैफिन के द्वारा मेटोबॉलिजम का बढ़ना वजन कम करने में सहिता कर सकता है ब्लैक कॉफी बेनफिट्स में तनाव से राहत भी शामिल है डिप्रेशन, चिंता, तनाव और उबावपन ये सब ही ज्यादा नीद और सुस्ती आने का कारण बन सकते हैं ब्लैक कॉफी में कैफिन की अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है ये मस्तिक्श और नर्वरस सिस्ट्रम को उतेजित कर सकता है विशेशयग कहते हैं कि कैफिन लेने से सुस्ती और थकान को कुछ समे के लिए कम भी किया जा सकता है जो कि तनाव के लक्षन है हालाकि तनाव की स्थिती में इसका ज्यादा सेवन करना भी सही नहीं माना जाता इसलिए अगर आप ऐसी समस्या से ग्रसित हैं तो इसको लेने से पहले अपने साइकाइटरिस से सलाँ जरू ले एक रिसर्च में ये पाया गया है कि कॉफी के सेवन से रक्त में ग्लुकोज की मात्रा को कम किया जा सकता है इससे डियाबिटीस की समस्या से चुटकारा भी पाया जा सकता है साथ ही इसमें क्लोरोजेनिक एसेड पाया जाता है जो एंटी ऑक्सिडेंट की तरहां काम करता है क्लोरोजेनिक एसेड आतों से ग्लुकोज अफ्शोशन को रोग सकता है और इंसुलिन सवेदन शीलता में सुधार कर सकता है लेकिन ब्लैक कॉफी पीने का फायदा तभी है जब इसे बिना शुगर के पिया जाए जी हाँ डियाबिटीज के मरीजों को ये सलहा दी जाती है कि आप इसे बिना शुगर के लिए ब्लैक कॉफी के फाइदों के लिए डाइबिटीज मरीज डॉक्टरी सलहा के अनुसार इसे अपनी डाइबिटीज डाइट में भी इंक्लूड कर सकते हैं दोस्तों ब्लैक कॉफी का सेवन दिमाग के लिए भी फाइदे मंद हो सकता है साथ ही ये थकान और सिरदर्द को भी दूर करने का काम करता है ब्लैक कॉफी के फायदे में हाट को हेल्दी रखना भी श्रामिल हो सकता है जी हाँ, दरसल एक स्टडी में ऐसा जिक्र मिला है कि कॉफी में कई ऐसे फाइटो केमिकल्स पाए जाते हैं जो ग्लुकोस मेटबॉलिसम में सुधार करके ऑक्सिटेटिव स्ट्रेस को दूर करके प्लैटलेट फंक्शन और इम्म्योनियो मॉडिलेशन पर प्रभाव डाल कर हर्ट को सुरक्षा देने का काम कर सकते हैं वहीं एक स्टेडी में कॉफी के सेवन और हार्ट फैलियोर के मध्य एक विप्रीत संबंध को दर्शाया गया है जी हां इसका मतलब ये है कि कॉफी का सीमित मात्रा में सेवन हिर्दे रोग के खत्रों को कुछ हद तक कम कर सकता है वहीं इस रिसर्च में इस बात को भी काफी साफ किया गया है कि कॉफी का सेवन हिर्दे रोग को बढ़ाने का काम भी करता है एक research में ये पाया गया है कि black coffee पीने के फाइदे liver के लिए भी लाबकारी हो सकते हैं कौफी में polyphenol, caffeine और deptapinoid होते हैं जो liver को थीक से काम करने में बदद कर सकते हैं यानि कि black coffee आपके liver function को maintain करती है black coffee के syven से शरीर में fatty acid और liver में sootan जैसी समस्याएं कम हो सकती है वहीं कई research कॉफी के हेप्टर प्रोटेक्टिव गुणों को ये भी पुष्टी करती है Research कहती है कि कॉफी का सेवन लिवर स्चीटोसेस को कम कर सकती है साथ ही ये लिवर टिशू को नुकसान से बचानी के साथ साथ लिवर कैंसर के खत्रे को भी कम करने में मददकार साबित हो सकती है इसलिए लिवर स्वास्थे के लिए इसे प्रभाविग माना जा सकता है कैंसर से बचाफ में भी ब्लैक कॉफी के लाव देखे जा सकते है एक स्टडी के अनुसार कॉफी में मौजूद कैफेन, गैस्ट्रिक यानि पेट के कैंसर से बचाफ में सायग साबित हो सकता है ये कैंसर कोशिका को बढ़ानी से रोग सकता है इतना ही नहीं कॉफी, ओसियोफेगस, ब्रेस्ट, लीवर और ब्रेन जैसे अंगो पर भी एंटी कैंसर प्रभाव दिखा सकती है इस तरह ब्लैक कॉफी के फाइदे कैंसर में भी लाबकारी हो सकते है लेकिन ब्लैक कॉफी के नुकसान से बचने के लिए एक बाद डॉक्टरी सलहा जरूर ले कई कसरत करने वाले लोग शरीर के स्टेमिना को बढ़ानी के लिए कैफिन का उप्योग करते है हाला कि ऐसा करना सुरक्षित है या नहीं इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती दरसल कॉफी में कैफिन की अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि कॉफी के सेवन से शरीर की उर्जा को बढ़ाने में मदद मिल सकती है ये हमने आपको बताए कि ब्लैक कॉफी कैसे हमारी शरीर को फायदा पहुचा सकती है लेकिन हम आपको ये भी जरूर बताएंगे कि ब्लैक कॉफी हमारी सेहत को कैसे नुकसान भी पहुचा सकती है दिल की धड़कने तेज हो सकती है चिंता का कारण बन सकती है नींद में कमी आ सकती है, उल्टी होने की समस्याई भी हो सकती है, बेचैनी बढ़ सकती है, बार-बार टॉयलेट आने की समस्या हो सकती है इन सब नुकसान के अलावा क्याफिन का ज्यादा सेवन कौटिसोल को बढ़ा सकता है, इससे मांसिक समस्याई भी पैदा हो सकती है को इस वीडियो में बताया ऐसी ही और जानकारी के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना पिल्कुल मत भूले